तो ये CI AND SI का चौथा वीडियो है। CI AND SI पे टोटल ग्यारह वीडियो, दस से ग्यारह वीडियो आएगा, तो पूरा CI AND SI complete कर लेंगे हम लोग, जितने भी पूरे सीजीएल लेवल तक के, ठीक है। तो हमने पिछले क्लास में देखा था एसआई से संबंधित सिंपल सवाल बनाया था हम लोगों ने, हमने लास्ट इस सवाल तक किया था, आप लोगों को पता होगा। ओके, ये सब सवाल हमने हम कर लिया था, आप लोगों ने इसको नोट डाउन भी किया होगा और ये पीडीएफ आपके पास अवेलेबल भी होगा, क्वेश्चन आपके सामने होगा, आपने लिखा होगा भी कॉपी पे। तब इसको अब ये लास्ट में ये सवाल था, लास्ट में ये सवाल होगा ना, ये सवाल था लास्ट में। ये ये मंथ में जोड़ने वाला है जो ना, ये ना, ठीक है। इस सवाल को मैं दोबारा बताता हूँ, परेशान नहीं होना। अरे यार ये कहाँ चला गया सवाल, ये पूरा उड़ गया। इस सवाल को देखो, इस सवाल जो है <clears throat> बेसिक पे, ठीक है, ये सवाल जो पूरा है बेसिक पे, ठीक है, जिसका बेसिक क्लियर रहेगा इस वही इस सवाल को बना पाएगा। तुम अगर बेसिक सही से पढ़े होगे तब ये सवाल, क्योंकि सवाल बिना कोई इसमें ट्रिक, कोई भी इसमें तरीका नहीं है, क्योंकि पूरा ये बेसिक पे बनाना पड़ेगा, चाहे कुछ भी हो जाए, इसमें कोई तरीका अपनाना ही नहीं है। ओके, तो सवाल को समझो, सवाल में क्या है। कहा है कि अरविंद ने एक धनराशि को एक जनवरी 2012 को बैंक में आठ परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से निवेश किया। एक जनवरी को बैंक में डाला और सात अगस्त को जब निकाला तो उसको कितना रुपया प्राप्त हुआ, इकतीस सौ चौवालीस रुपया प्राप्त हुआ, ठीक है। ये धनराशि प्राप्त हुआ। जब भी धनराशि की बात करें मतलब ये अमाउंट प्राप्त हुआ, मिश्रधन प्राप्त हुआ, ऐसा थोड़ी बोला है कि ब्याज प्राप्त हुआ, ऐसा तो नहीं बोला गया। तो ये आपके पास ये मिश्रधन मतलब मिश्रधन क्या बोलते हैं हम लोग, अमाउंट बोलते हैं। अमाउंट आपके पास इकतीस सौ चालीस रुपया प्राप्त हुआ, कितने दिनों बाद ये आपको बताना, ठीक है। आपके सामने यहाँ पे लिखा हुआ है एक जनवरी दो हज़ार बारह को, तो मैंने बोला था कि चाहे यहाँ पर एक काउंट करो, चाहे तो फिर यहाँ पर एक काउंट नहीं करो, एक तो आपको हटाना। तो यहाँ से एक जनवरी दो हज़ार बारह को जमा किया, तो यहाँ से जनवरी में कितना दिन बचा, तीस दिन। फरवरी फरवरी दो हज़ार बारह का है, लीप ईयर होगा, फरवरी उनतीस दिन का होगा। मार्च इकतीस, अप्रैल तीस, मई इकतीस, जून तीस, जुलाई इकतीस और अगस्त, अगस्त में सात तारीख तक पैसा रहेगा बैंक के अंदर, ठीक है। बैंक में पैसा सात तारीख तक ही रहेगा, तो सात तारीख तक के उसका मिलेगा, ठीक है। देखो इसको काउंट करेंगे नौ एक दस, क्योंकि ये तो निकालना पड़ेगा ना कितने दिन तक रहा अमाउंट। जैसे एक साल तक रहता तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन यहाँ पे दिन में दिया, दिन तो हमको निकालना पड़ेगा, तो दिन को निकालेंगे इस तरह कोई तरीका है नहीं दिन को निकालने का, यही तरीका है दिन को निकालने का। निकालिए आप नौ एक दस ग्यारह बारह सात उन्नीस, कितना हो गया, अब यहाँ हो गया तीन दो पाँच तीन आठ तीन ग्यारह तीन चौदह तीन सत्रह दो तीन बीस और दो सौ उन्नीस, दो सौ उन्नीस आया था, दो सौ उन्नीस डे। अब मैं इसको पूरा हटा देता हूँ, ठीक है। अब इसको पूरा मैं यहाँ लिखता हूँ, जो पैसा रहा टाइम आपके पास कितना है, दो सौ उन्नीस डेज। मैंने क्या बोला कि जो समय है उसको आप क्या क्या में कन्वर्ट कर दीजिए, ईयर में। ईयर में इतना हो जाएगा, बताओ होगा या नहीं होगा? तिहत्तर तिया पाँच, तीन बटा पाँच साल, कुल मिला कितना होगा, तीन बटा पाँच साल। मैं यहाँ पे डायरेक्ट तीन बटा पाँच साल लिख दूंगा तो आप लोगों को कन्फ्यूजन तो नहीं होगा। तीन बटा पाँच साल तक बैंक में पैसा रहा, इतना तुमको तो पता चल गया। आपको रेट भी दे दिया, रेट कितना दिया है, आठ परसेंट दिया है कि नहीं। अब आपको निकालना है, इसमें समय है, रेट है आपके पास, अमाउंट दिया है, आपको निकालना है क्या, आपका प्रिंसिपल निकालना है कितना था। आप लोगों ने फॉर्मूला पढ़ा कि ब्याज दिया रहेगा तो हम कैसे निकाल लेंगे, एस आई इंटू हंड्रेड बटा टी इंटू आर या पी इंटू आर, जो भी करके निकाल लेते हैं। लेकिन यहाँ पे अमाउंट दे दिया, आपका जो पैसा आपके पास प्राप्त हुआ मतलब जो इकतीस सौ चौवालीस रुपया है, इसमें आपका प्रिंसिपल भी शामिल है, साथ में ब्याज भी शामिल है। आपको ब्याज बाहर नहीं पता चल रहा है। अब देखो इस सवाल को हम कैसे करेंगे, पहले इस चीज़ को समझना है, ठीक है। ओके, देखो हम दो तरीके से समझेंगे। पहले पहले मैं एक तरीका बता रहा हूँ आपको समझना है कि मान लेते हैं कि आप बैंक से, सॉरी बैंक में आपने दो सौ रुपये जमा किया, कितना रुपये जमा किया आपने बैंक में, दो सौ रुपये। आपको बोला कि हम दस परसेंट इंटरेस्ट देंगे, आपने चार साल तक रख दिया। कितना साल तक रख दिया आपने, फोर ईयर तक रख दिया बैंक के अंदर, ठीक है। तो कितना पैसा आपको प्राप्त होगा मुझे इतना पता हो पहले। दो सौ रुपया दस परसेंट की साधारण ब्याज दर से चार साल बैंक में रखोगे तो बैंक आपको कितना इंटरेस्ट देगी, अस्सी रुपया देगी ना। चाहे तो फार्मूला से बना लो ना यार, मूलधन गुने दर गुने समय बटा सौ, ऐसे करोगे बच्चा वाला तो अस्सी रुपया तो आपको देगा ब्याज। ये तो सबसे सिंपल है, लेकिन मैं क्या बताऊं कि इफेक्टिव तो आपको निकालना आता है ना कि दस परसेंट हर साल देगा तो चार साल में चालीस परसेंट मिलेगा, तो दो सौ का चालीस परसेंट अस्सी रुपया। मुझे अस्सी रुपया प्राप्त होगा चार सालों के बाद एज ए इंटरेस्ट, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगा। बोलो टोटल टोटल आपको बैंक कितना देगा, आप बोलेगा दो सौ अस्सी रुपये देगा, देगा ना। दो सौ तो आपने जमा किया, दो सौ अस्सी रुपये मिलेगा पूरा पूरी ना, वहाँ निकालने के बाद दो सौ अस्सी रुपये आपको निकालने के बाद प्राप्त होगा। ये आपको कंफर्म पता है, इसमें कोई डाउट नहीं। अब मैं एक चीज़ बता देता हूँ, अब मैं यहाँ पे एक चीज़ बता, बताने वाला हूँ। देखो अब मैं यहाँ पे क्या बताने वाला हूँ कि ये आपका एग्जाम में ना दिया रहे, बोला कोई राशि 10% की दर से चार साल में 280 रुपये हो जाती है। क्या बोल दिया? चार साल में 280 रुपये हो जाती है। दो सौ अस्सी रुपये हो गया ना यहाँ पे। आप कहेगा अच्छा आप क्या आप क्या कर सकते हैं, आप ज़्यादा दिमाग आप क्या लगा सकते हैं, आप यही लगा सकते हैं कि राशि को सौ मान सकते हैं, हम्म सौ मान के बना सकते हैं। लेकिन आपके पास बहुत सारी चीज़ें। पहला बात, अगर आपने सौ माना, चलो मैं सौ पे मान के बताता हूँ कि मान लेते हैं उसके पास सौ रुपया था, सौ रुपया था, तो दस परसेंट की दर से अगर चार साल के लग रखेगा तो उसको कितना रुपया मिलेगा बताओ तो? चालीस रुपये मिलेगा कि नहीं मिलेगा मुझे बताओ? फोर्टी रुपये ही मिलेगा ना सौ सौ के दाम में। मतलब टोटल इसके पास जो पैसा प्राप्त होगा, कितना पैसा प्राप्त होगा? एक सौ चालीस रुपये, एक चालीस रुपये प्राप्त होंगे। किताब अगर हम उसने सौ माना और इसी रेट पे, तो हमें कितना रुपया प्राप्त हुआ? एक सौ चालीस। किताब कितना कह रहा है, कितना प्राप्त हुआ? दो सौ अस्सी। हम कितना बोलेंगे? दो सौ चालीस इंटू हंड्रेड। ये सब तो ये सब तो रेशियो में हमने पढ़ा है, रेशियो में हमने पढ़ा है। हमने सौ मान के बाद दिया। अगर हमने सौ रखा होता, अगर हमने सौ रखा होता पैसा, तो मुझे एक सौ चालीस रुपया प्राप्त होता, इसमें कोई डाउट नहीं, हमें इतना मिलता, कंफर्म मुझे पता था, ठीक है। तो हम हम तो हम कहेंगे चलो किताब कह रहा है कि दो सौ अस्सी रुपया प्राप्त हुआ, हम बोलेंगे एक सौ चालीस प्राप्त हुआ, सौ करेंगे तो यहाँ से मूलधन निकल जाएगा एग्जैक्ट। देखो इसको सोल्व करो कितना आ गया मूलधन, दो सौ आ गया, दो सौ आया या नहीं आया? तुम यहाँ पर तीन सौ मान लो, पाँच सौ मान लो, कुछ मान लो, आंसर दो ही सौ आएगा यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर दो ही सौ आएगा, समझ रहे हो? तो ये तो तुमको पता है कि एक चीज तुमको यहाँ पे इफेक्टिव पता है कि जो इफेक्टिव बढ़ता है, जितना परसेंट बढ़ता है, तो यहाँ पर मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि अगर कोई भी धन सौ परसेंट होगा, साधारण ब्याज के दर से उसको डालेंगे बैंक के अंदर, तो हर साल अगर दस परसेंट मिल रहा है तो हर साल दस परसेंट ही बढ़ेगा, चार साल में वो कितना हो जाएगा अपने आप का? एक सौ चालीस परसेंट होगा या नहीं होगा? यहाँ तक समझ में आ रहा है? एक सौ चालीस परसेंट हो जाएगा, सौ परसेंट था अब एक सौ चालीस परसेंट हो गया, और ये जो चालीस परसेंट हुआ जो क्या हुआ, ये ब्याज हो गया। चालीस परसेंट क्या हो गया? मैं परसेंट में चल रहा हूँ, तो मैं यही यहाँ पर कुछ भी नहीं था, यहाँ पे इस चीज़ें समझो। अब देखो यहाँ तो तुमको ये कंसेप्ट समझ आएगा ना कि अगर ब्याज दिया रहा है तो आप समझ सकते हैं कि ये जो दिया, अगर ये दिया रहा है मिश्रधन, तो हम क्या उपाय लगा सकते हैं। जब भी मिश्रधन दिया रहे, सामने में कॉपी पेन रखो और उसको नोट डाउन किया करो। अगर ऐसा लगे कि नहीं छूट जाएगा ये चीज़, तो उसको स्क्रीनशॉट ले लिया करो। अब देखो, अब मैं क्या बताने वाला हूँ, चीज़ों को समझो, स्क्रीनशॉट लेना उसको, इसको चलो हटाओ, ठीक है। अब देखो मैं समझाने समझाने वाला हूँ चीज़ों को, जहाँ भी डाउट हो तुम पूछो, क्योंकि ये मीट पे क्लास में इसलिए करता हूँ कि तुम जहाँ पर भी डाउट हो, छोटा भी डाउट हो पूछो, पूछने में कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है, ठीक है। एक एक चीज़ पूछो। अब देखो मैं क्या समझाने वाला हूँ, थोड़ा सा मैं देख लेता हूँ रिकॉर्ड हो रहा है या नहीं हो रहा, कहीं इतना मेहनत भी चला जाए। देखो अब मैं ये तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है ना, यहाँ तक कि कितना क्या हुआ, कोई दिक्कत तो नहीं होगा, नहीं दिक्कत होगा। चलो अब देखो, अब क्या करोगे, चाहे तो तुम सौ मान के बना लो भाई, चाहे तो तुम सौ मान के बना लो, बोलोगे कि सौ रुपया था इसके पास, सौ सौ या हज़ार में मान सकते हो, कोई नो नो प्रॉब्लम। हम माना कि चलो इसके पास, मैं बार बार हज़ार लिखा जा रहा है, सौ ही रखते हैं। इसके पास सौ रुपया था, इसने आठ परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से बैंक को दिया तीन बटा पाँच साल के लिए। यहाँ से तुम निकाल सकते हो, मुझे बताओ मिश्रधन, बताओ निकाल सकते हो? बोलोगे हाँ। ब्याज मूलधन गुने समय गुने दर जो भी हो बटा सौ, काटोगे इसको तो चौबीस बटा पाँच रुपया, कितना आ गया? चौबीस बटा पाँच रुपया। अच्छा चौबीस बटा पाँच रुपया क्या आ गया, क्या आ गया, क्या आ गया? ब्याज आ गया ना। ये ब्याज का फॉर्मूला मैंने रखा ना, पी गुने आर गुने टी, ब्याज का फॉर्मूला रखा ना। आपको मैंने बताया था, आपको मैंने सी आई सी आई में मैंने बताया था कि जो मिश्रधन होता है, जो मिश्रधन होता है वो आपका पी प्लस आई, मतलब क्या हुआ, आपका जो मूलधन था, जिस जितना आपने पैसा बैंक में डाला और जितना आपको इंटरेस्ट मिला उसको मिला के ही बनता है ना मिश्रधन जी। तो आपने सौ रुपये डाला था बैंक के अंदर और आपको आपको मिश्रधन ब्याज कितना मिला, चौबीस बटा पाँच रुपया। तो आपके पास टोटल टोटल पैसा कितना हो गया, पाँच सौ चौबीस बटा पाँच रुपया। ये आपको बैंक देता है अगर सौ रुपया आप रखते हैं तो। सौ रुपया अगर आप रखते हैं तो आपको इतना रुपया प्राप्त होता है अमाउंट। किताब में कह रहा है कितना रुपया रखेंगे कितना प्राप्त हो जाएगा। खत्म, सवाल आपके सामने हो गया। आप कहिएगा किताब कह रहा है कि इकतीस सौ चालीस रुपया प्राप्त होता है, हम बोलेंगे नहीं पाँच सौ चौबीस बटा पाँच रुपया प्राप्त होता है। ये बोल सकते हो ना तुम लोग, यहाँ तक कोई दिक्कत? किताब कह रहा है कि इकतीस सौ चालीस रुपया प्राप्त हुआ है, हम बोलेंगे नहीं सौ पे माने हैं तो हमको पाँच सौ चौबीस बटा पाँच प्राप्त हुआ। आपको बोलेगा मूलधन ज्ञात करो, तो मूलधन कितना मेरा था, जिस जो किताब बोलता है उसको ऊपर रखते हैं और जो हम बोलते हैं उसको नीचे रखते हैं, जो निकालना हो उसको गुना करते हैं। ये तो पता हो, क्योंकि ये हमने सौ माना, ये क्या हो गया, ये क्या है, यूनिट है ना। मैंने बताया था पूरे रेशियो में कि यूनिट होता है, क्या होता है ये, यूनिट होता है। जिनको भी नहीं समझ आता वो फिर से रेशियो को देखो, क्योंकि जो जो चीज़ डाला गया यूट्यूब पे वो समझो तुम्हारे लिए कोई भी तुमको बुक फॉलो नहीं करना है, बस kiran mathematics को बनाना है, कुछ भी चीज़ें कहीं से भी तुमको भटकना नहीं, सब कुछ उस पर अवेलेबल है, हर एक चीज़ डाला हुआ तुम्हारे कोई भी एग्जाम के लिए सफिशियंट है, ठीक है। <clears throat> अब इसको सोल्व कर लो, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसको सोल्व कर लेना, आपका आंसर आ जाएगा, आंसर आ जाएगा आपका तीन हज़ार, ठीक है। ये तो सोल्व कर सकते हो ना इतना भी, ये भी हम करके दिखा दें, चलो इसको काट लेना, ठीक है, इसका, ठीक है, ये हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> चलते हैं अब नेक्स्ट सवाल की ओर। चलो ये समझ में आ गया ना हमने क्या किया, हमने यहाँ पे सौ मान के बताया, हमने यहाँ पे पूरा ऐसे केयर किया। अब मैं इसको डायरेक्टली मैं बताता कैसे, देखो कैसे हम बोलते भाई तुम इफेक्टिव रेशियो तो निकाल लो, तो बोलते कैसे, तो बोले आठ परसेंट है और रखना है तीन बटा पाँच साल, तो इफेक्टिव जो परसेंटेज आएगा चौबीस बटा पाँच परसेंट, मतलब कहने का मतलब जो धन है चौबीस बटा पाँच परसेंट से बढ़ जाएगा। उसका धन पहले था सौ परसेंट, अब हो गया चौबीस बटा पाँच परसेंट और, तो हम कहेंगे उसका धन हो गया टोटली पाँच सौ चौबीस बटा पाँच परसेंट। ये बोलेंगे ना कि उसका धन आप मिल के बराबर कितना हो गया पाँच सौ चौबीस पाँच परसेंट। फिर बोलेंगे उसका भी जो धन है इकतीस चौवालीस रुपया, हम बोलेंगे नहीं पाँच सौ बटा पाँच परसेंट हो गया इंटू हंड्रेड परसेंट निकालते हैं, ऐसे करके निकालते फिर चीज़ सेम आता, लेकिन हमें इतना झंझट सौ नहीं लिखना पड़ता, हमें इफेक्टिव से निकाल लेते। वही चीज़ है, सेम चीज़ है, यहाँ पे परसेंट माने, यहाँ पे पैसा माने, यहाँ परसेंट माने, यहाँ पे क्या माने, पैसा माने, बात बराबर है। ठीक है, आगे चलते हैं। सबको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है मुझे बताओ, दिमाग में घुसना चाहिए बस। ठीक है, मैंने ये दिया था कि इसको होमवर्क बना के लाना, तुम लोगों को बनाया भी नहीं, बहुत महान लोग हो। देखो सेम सवाल, सेम सवाल, सेम सवाल है ना, बताओ है या नहीं है? ये क्या बोला, छत्तीस हजार रुपया बैंक के अंदर डाला, इसमें तो ये इजी है, ये तो बहुत इजी है, इसमें तो कुछ भी नहीं, सबका आपको दिया गया, आपको मूलधन दिया, कितना दिया मूलधन, समय आपके पास कितना दिया है, समय आपके पास कितना दिया है भाई, एक पाँच जनवरी से, तो देखो मैंने क्या बोला कि शुरू वाला हटा दो, पाँच जनवरी से लेकर छब्बीस दिन बचेगा जनवरी के अंदर, बचेगा कि नहीं? ये दो हज़ार दो हज़ार तेरह की बात कर रहा है ना, अट्ठाईस दिन का फरवरी, मार्च इकतीस हो जाएगा, और मई, मार्च अप्रैल कितना होगा तीस, मई कितना होगा इकतीस, मई इकतीस मई तक रखना है पैसा ना, इकतीस मई तक रख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, जोड़ लेते हैं, आठ छः चौदह पंद्रह एक सोलह, ठीक है, दो दो चार तीन सात तीन दस तीन तेरह तीन कितना होगा, सॉरी तीन तीन छः तीन नौ दो ग्यारह दो तेरह एक चौदह, एक सौ छियालीस रुपया, एक सौ छियालीस दिन, मतलब हम कह सकते हैं एक सौ छियालीस बटा तीन सौ पैंसठ साल। ये क्या तुरंत भागा दो, तो लिखना नहीं, एग्जाम में आपको ये सब करना ही नहीं, आपको एक सौ छियालीस आपको पता है कि यार ये दो से कट जाएगा तिहत्तर से, ये पाँच से कट जाएगा, मतलब कुल मिला के इसने धन को कितना साल रखा, दो बटा पाँच साल रखा, रखा कि नहीं? अब आपके पास समय है, आपके पास दर भी दिया है, दर कितना दिया है साढ़े नौ परसेंट। अब आपके सामने दो चीज है, ब्याज निकालेंगे दो चीज, फार्मूला जो बेसिक यूज करते हैं पी गुने आर गुने टी बटा हंड्रेड, आपके सामने पी भी है, आर भी है, टी भी है, है या नहीं है? सब कुछ अवेलेबल है, आप लगा सकते हैं। नहीं तो आपके मैंने सबसे आसान तरीका मैंने क्या बताया, इफेक्टिव निकालो। इस साढ़े नौ परसेंट है जो कितना साल रखना है बैंक के अंदर, दो बटा पाँच साल, मतलब कुल मिला के कितना हुआ उन्नीस पचपन तीन पॉइंट एट परसेंट बढ़ जाएगा। उसका जो भी धन है, उसके पास जितना ही पैसा, वो तीन पॉइंट आठ परसेंट से बढ़ जाएगा। बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा ये पता है कि नहीं? इफेक्टिव, अरे ब्याज क्या होता है कि बढ़ता है, ब्याज जो परसेंटेज हमने पढ़ा था वही चीज तो यहाँ पे है। तो ये जो है तीन पॉइंट आठ परसेंट से बढ़ गया, बात खत्म। तीन पॉइंट आठ परसेंट से बढ़ गया तो छत्तीस सौ रुपया को, छत्तीस हजार रुपया को तीन पॉइंट आठ परसेंट से बढ़ाना है। अगर देखो तीन पॉइंट आठ परसेंट से हम तीन पॉइंट आठ परसेंट इसका निकालेंगे तो मुझे क्या ज्ञात होगा? ब्याज। क्या ज्ञात होगा? क्योंकि इतना ही धन बढ़ेगा ना तो तीन पॉइंट आठ परसेंट से निकालेंगे तो ब्याज हो जाएगा। अगर यही सौ प्लस तीन पॉइंट आठ करते हैं, यही अगर हम करते सौ प्लस तीन पॉइंट आठ करते, एक सौ तीन पॉइंट आठ से गुना करते इसमें, तो क्या निकलता? मिश्र धन। क्या निकलता? मिश्र धन। ठीक है, फिर ऊपर से कोई मतलब नहीं, आप इसको सॉल्व कर लेते हैं ना। देखो आप देख सकते हो ये छत्तीस तिया एक सौ आठ होता है कि नहीं, छत्तीस तिया एक सौ आठ होता है, लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे देखो क्या, यहाँ पे क्या है अंतिम में थ्री पॉइंट एट, मतलब लगभग चार के बराबर है। लगभग कितना के बराबर है? चार के बराबर है। तो अगर छत्तीस को चार से गुना करेंगे तो एक सौ चौवालीस आएगा। ये ऑप्शन नहीं होगा, ये ऑप्शन नहीं, सॉरी ये ऑप्शन नहीं होगा। आपके पास कितना हो जाएगा, मैं तो कहने का मतलब चौदह चौदह सौ चालीस हो जाएगा। अगर हम करते हैं तो चौदह सौ चालीस के करीब पहुंच जाता। ये दो ऑप्शन तो खत्म हो सकते हैं, ये दो ऑप्शन तो खत्म हो सकते हैं। ठीक है, अब देखो इसको गुना कर लेते हैं, सिंपल ऐसे बड़ा तो है नहीं गुना, आप इसको कर सकते हो। इसका देखो, अब देखो एक चीज, छः अठी अड़तालीस, कुछ भी गुना कर लेंगे, अंतिम अंतिम में तो मेरा आठ आएगा, आएगा कि नहीं बताओ। अरे ये गुना करें आठ आएगा कि नहीं, तो आठ इसी के अंदर है ना, तेरह सौ अड़तीस तो होगा ही नहीं यार, ठीक है, तेरह सौ अड़तीस तो होगा ही नहीं, ठीक है, इतना कम तो होगा नहीं, ठीक है, गुना कर लेना इसको, ये आंसर आएगा। ठीक है, तो गुना तो कर सकते हो। और देखो ये कोई भी अगर आपको टीचर ऐसा बोलता है कि हम CI AND SI में ट्रिक दे देंगे, ये दे देंगे, ये दे देंगे, तो वो सब चक्कर में मत रहना। ट्रिक जहाँ पे होता है मैं बताऊंगा। CI AND SI totally आपका किस पे है, टोटली आपका कैलकुलेशन पे है, और आप कितना याद रखे हैं परसेंटेज में, कितना आपको याद है। सी आई तो सबसे तरीका आपको याद रखना चाहिए हर चीज़, दो परसेंट का पाँच साल के लिए क्या होगा, ये सब कुछ याद रखना। तो इसको इस तरीके से बना सकते हो, समझ में आ गया। यहाँ पे मैं लिख दूँ यहाँ पे ब्याज, ठीक है, यहाँ मैं लिख दूँ इफेक्टिव, यहाँ पर लगा सकते हो फार्मूला पी गुना आर गुना टी बाई हंड्रेड, ये भी लगा सकते हो, नो डाउट आपका आंसर आएगा हंड्रेड परसेंट आएगा। ठीक है, ठीक है, इसका मैं अपने, मैं आपको पीडीएफ सेंड करूंगा पूरा सॉल्यूशन के साथ, ठीक है, पूरे पीडीएफ एटलीस्ट मैं रेशियो पर सॉरी एसआई का छः से सात पीडीएफ भेजूंगा, ठीक है, बीस बीस क्वेश्चन का पीडीएफ भेजूंगा, उसमें सॉल्यूशन भी रहेगा, और जब तुम सेम क्वेश्चन यहाँ पे किए हो ना, सेम क्वेश्चन भी रहेगा, ठीक है। तो नोट्स भी बनाओ और उस पीडीएफ को भी फॉलो कर रहा हूँ, ठीक है, परेशान नहीं होना आपको, कहीं भी कोई भी तरह का नोट्स वोट्स नहीं लेना है, कोई भी कोचिंग वोचिंग का, सब कुछ यहाँ अवेलेबल है। इस सवाल देखो कितना इजी सवाल है, कह रहा है मोनू कितना ब्याज देगा यदि 180 दिन के लिए ब्याज, 180 दिन के लिए पैसा उधार लिया दस हजार रुपया, सात परसेंट की दर से लिया है बाबू, और बावनवा दिन उसने अड़तालीस सौ रुपया वापस कर दिया, और जो बाकी बचा पैसा उसको भी 115 दिन के अंदर उसने लौटा दिया।
आपके पास दिमाग यहाँ पे क्या काम कर रहा होगा, आप ये कहिए कि नहीं कि भाई इसने तो बावन दिन तक, बावन दिन तक पैसा को रखा कि नहीं रखा, बताओ तो। क्योंकि ये बावनवा दिन अड़तालीस रुपये लौटा रहा है, मतलब ये हो गया कि इस दस हजार रुपये पर, इस दस हजार रुपये पर सात परसेंट की दर से बावन दिन के लिए, मतलब तीन सौ पैंसठ सौ भाग तो करना पड़ेगा ना कोई हाल में, बावन दिन के लिए आपको, और बटा सौ तो नीचे होगा, ये बावन बटा तीन सौ पैंसठ क्यों, क्योंकि साल है नीचे में आ जाएगा, और नीचे हंड्रेड तो होता ही, P into R T into मतलब हंड्रेड तो फॉर्मूला में होता है। इतना तो इंटरेस्ट इसको बावन दिन तक लग चुका है, लग चुका है नहीं लग चुका है मुझे बताओ, बोलिएगा यस लग चुका है। कितना रुपये सोल्व करेंगे तो निन्यानवे पॉइंट कितना आ जाएगा, तिहत्तर। बावन दिन तक इसने दस हजार रुपया को रखा, तो बावन दिन तक इसको इंटरेस्ट सात परसेंट की दर से देना पड़ेगा बावन दिन के लिए, तो निन्यानवे रुपया तिहत्तर पैसा इसका यहाँ तक के ब्याज बना, ठीक है। अब लड़का अड़तालीस रुपया लौटा दिया यहाँ तक, ठीक है। तो अब इसके पास बैलेंस कितना बचेगा, बावन सौ बचेगा कि नहीं बचेगा, बताओ मुझे, बताओ जल्दी से। एक हजार में अड़तालीस सौ चला गया था, कितना बचा, बावन सौ। अब इस बावन सौ रुपया को जो कर्जा इसके पास है वो कब लौटाता है, ज्ञान ध्यान देखो, उसने बाकी बस बकाया राशि पूरे इस बावन सौ रुपया को, इस पूरे बावन सौ को लौटा देगा कब, एक सौ पंद्रहवें दिन। लेकिन भाई लौटाना है ठीक है, बावन सौ लौटाएगा, जो भी चीज तुमको लौटाना है बाकी बकाया राशि, लेकिन इंटरेस्ट तो तुमको लौटाना पड़ेगा, क्योंकि तुम इसको एक सौ पंद्रह दिन, इसको बावन सौ रुपया को आगे के दिनों तक रखोगे, एक सौ पंद्रह दिन तक, बावन दिन तक यहाँ हो चुका था, अब कितना दिन बचा और तिरसठ दिन बचा ना जी, बावन दिन तक तो खत्म हो गया। अब बावनवा दिन से लेके एक सौ पंद्रह दिन तक तिरसठ दिन बावन सौ रुपया को तिरसठ दिन तक रखता है अपने पास, तो कितना इंटरेस्ट निकलेगा बताओ। नहीं इसमें आप फिर दोबारा पूछना, मैं बताऊंगा दोबारा। आप देखो यहां तक इसे बासठ रुपया बिरासी पैसा देना पड़ेगा। शुरू में निन्यानवे रुपये ब्याज बन गया है, अड़तालीस रुपये लौटा दिया है, ठीक है। और फिर इसने पैसा जो रखा, फिर इसको बासठ रुपये ब्याज बच गया, फिर बावन सौ रुपये लौटा दिया, ठीक है। लेकिन इसने ब्याज कितना इसको देना पड़ेगा, ये तो पैसा दस रुपये भाई तुम तो दोगे ही दोगे, तुमने दस रुपये कर्जा लिया तुमको दस रुपये देना ही देना पड़ेगा, लेकिन साथ में तुमको ब्याज देना पड़ेगा, और वो ब्याज हो जाएगा इसको जोड़ने के बाद एक सौ बासठ रुपया पचपन पैसा। समझ में आया या नहीं समझ आया मुझे बताओ, मैं दोबारा समझाऊंगा। आ गया पूरा। अब देखो इसने एक सौ पंद्रह दिन में लौटा दिया, एक सौ अस्सी दिन में कोई मतलब रहा नहीं रहा ना, इसने एक सौ पंद्रह दिन के अंदर ही लौटा दिया, इसमें आगे रखा ही नहीं, तो फिर उस पर इंटरेस्ट क्यों लगेगा। <clears throat> समझ में आ गए? कोई दिक्कत किसी को, किसी को प्रॉब्लम कहीं पर भी हो, यहाँ पूछने में कोई दिक्कत नहीं, पूछ सकते हो, ठीक है। आगे चलते हैं।
देखो सवाल को पहले देखो, यहाँ ना सवाल को नहीं पढ़ते हैं लोग, सवाल को पढ़ो। कह रहा मोनू कितना ब्याज देना पड़ेगा मोनू को, अगर मोनू 180 दिन रुपया 180 दिन के लिए एक हजार दस हजार रुपया उधार लिया, कोई आदमी से ले लिया 180 दिन के लिए दस हजार रुपया उधार, ठीक है, बोला बोला कि भाई 180 दिन में लौटा देंगे, लेकिन क्या हुआ और इंटरेस्ट बता दिया कि सात परसेंट भाई लेंगे हम। देखो तो क्या हुआ कि बावनवा दिन उसके पास कहीं ना कहीं से पैसा आ गया, तो वो अड़तालीस रुपया दे दिया कि अड़तालीस रुपया लो अभी रखो, फिर आओ बाकी दे देंगे बाद में। तो तुम अड़तालीस रुपया अगर दे दिए हो और तुमको पर तो इंटरेस्ट चल रहा है, तो तुम बावन दिन तक तुमको पूरा पूरी उसका उसका दस हज़ार रुपया तुम उसका रखे थे, तो बावन दिन तक दस हज़ार रुपये पे सात परसेंट की दर से लगेगा कि नहीं लगेगा बताओ, इंटरेस्ट लगेगा या नहीं लगेगा? लगेगा। तो ये इसके पास कितना पैसा था, दस हज़ार रुपया रखा था, सात परसेंट की दर से बावन दिन, तो बावन दिन को हम कन्वर्ट करेंगे साल में तो बावन बटा तीन सौ पैंसठ और नीचे हंड्रेड तो होता ही होता है, ये फॉर्मूला पता है। निन्यानवे रुपया यहाँ तक किसका बन गया था, निन्यानवे रुपया यहाँ तक किसको ब्याज लग गया था, ठीक है, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि निन्यानवे रुपये लौटाया था, निन्यानवे रुपये तक यहाँ ब्याज कैलकुलेट हो चुका है कि निन्यानवे रुपया आपका ब्याज हो चुका है यहाँ तक, लेकिन तुमने कितना लौटाया, अड़तालीस सौ। अब तुम्हारे पास बैलेंस कितना बचा, बावन सौ रुपया, उसका तुम और रखे हो, और आगे जब तुम रखोगे जितना दिन तक उस पर तो पैसा लगेगा ही। अब ये बावन सौ रुपया रखता है लड़का, लेकिन इस बावन सौ पर भी तो इंटरेस्ट सात परसेंट लगना ही लगना है, और वो कितने दिन तक लगेगा, क्योंकि उसने लास्ट कब वापस किया पैसा, एक सौ पंद्रहवें दिन। मतलब ये हुआ कि बावन दिन के बाद ना बावन सौ रुपया लगेगा, इस बावन दिन के पहले तो इसके पास दस हजार रुपये। मैं एक टाइमलाइन बनाता हूँ, देखो ये बावनवें दिन है, यहाँ तक इसने दस हजार रुपया रखा। अब इस बावनवें दिन के पास इसके पास जो कर्जा है कितना रुपया है, अड़तालीस सौ, अड़तालीस सौ लौटा दिया ना, बावन सौ। अब इस बावन सौ पर भाई सात परसेंट तो देना पड़ेगा इसको, इधर सात परसेंट दे चुका है, इधर निन्यानवे रुपये तिहत्तर पैसा, निन्यानवे तिहत्तर पैसा इंटरेस्ट आ चुका है। अब देखो यहाँ पर लगेगा, तो फिर मैंने सेम चीज किया, तो मुझे पता चला कि बासठ रुपया बेरासी पैसा एक सौ पंद्रहवां दिन तक के, एक सौ पंद्रहवां दिन तक के, मतलब इसके बीच में कितना गैप हुआ, तीसरा दिन, तीसरा दिन तक पैसा रखा गया, बावन सौ रुपया तीसरे दिन तक रखेगा, तो उस पर बासठ रुपया पैसा इसको इंटरेस्ट एज ए इंटरेस्ट लग गया, ठीक है। इसने लौटा दिया, इसने फिर पूरा पैसा वापस कर दिया, बावन सौ रुपये फिर वापस कर दिया। तो इसने शुरू में अड़तालीस सौ जब वापस किया और फिर इसने बावन सौ वापस किया, पूरे पूरी दस हज़ार रुपये उसको वापस कर दिया, लेकिन इंटरेस्ट तो देना पड़ेगा ना। तो वही पूछ रहा है इंटरेस्ट कितना देगा, तो निन्यानवे रुपया पहले, बासठ रुपया अब, मतलब एक सौ बासठ रुपया पचपन पैसा इंटरेस्ट इसने दे दिया। समझ में आया तुम लोगों को? आगे चलते हैं। कह रहा है तीन राशियां हैं एक्स वाई जेड, मतलब तीन रुपये हैं, एक एक्स रुपया, एक वाई रुपया, एक जेड रुपया है। कोई दिक्कत नहीं है, रहने दो, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं। आगे सवाल में क्या बोल रहा है, सवाल में ये कह रहा है कि वाई जो है एक्स का साधारण ब्याज है, एक्स रुपया का आर परसेंट के लिए टी समय के लिए जो ब्याज होगा ये फार्मूला होगा। पता है कि नहीं पता? ये एक सौ रुपया धन हो गया, आर ब्याज दर हो गया, टी टाइम हो गया, बटा सौ कर दिए, तो ये हमारा क्या आ गया, एक्स पर ब्याज आ गया। कितना रुपया ब्याज बोला है कि बाई रुपया है, बोला है ना कि जो बाई है वो एक्स का साधारण ब्याज है। जितना भी समय मान सकते हो, दो साल पांच साल एनीथिंग मान सकते हो, मैंने आर और टी माना, ठीक है। आगे बोला है जो जेड है ना वो बाई का साधारण ब्याज। अब जो बाई रुपया है उस पर आर परसेंट के लिए टी समय के लिए जो ब्याज आ रहा है वो कितना आ रहा है, जेड आ रहा है। यही तो कुछ बोला, मतलब एक सौ बाईस कुछ पैसा है लेकिन यहाँ पे एक सौ बाईस दिया। अब बोला मुझे बताओ कि एक्स वाई जेड में क्या संबंध होंगे, क्या संबंध होंगे। मुझे संबंध जो ज्ञात करना, देख लीजिए आप एक्स वाई जेड में, एक्स वाई जेड में ज्ञात करना है कि नहीं, देख लीजिए, देख सकते हो नीचे ना। हम्म, अब संबंध ज्ञात करना है, अब दोनों आपके सामने है। मैं क्या करूंगा, इस दोनों को भाग कर दूंगा। क्या कर दूंगा, भाग कर दूंगा। आपके सामने आप देख लीजिए, ये आर टी से आर टी बाई हंड्रेड कटेगा कि नहीं कटेगा। यहाँ हो जाएगा एक्स बटा बाई, इधर होगा बाई बटा जेड, इधर देखिए बाई स्क्वायर हो जाएगा बराबर एक्स जेड। आंसर में है ऑप्शन नंबर डी। समझ में आ गया ये चीज? कुछ नहीं दिया था, बस अगर आपको ऐसे बोले कि जो बीस रुपया है ये तीस रुपये का साधारण ब्याज है और ये जो तीस रुपया है वो चालीस रुपये का साधारण ब्याज है, तो यहाँ से आप निकाल सकते हो रिलेशन, क्या रिलेशन इसके बीच में। तो वही कुछ नहीं था, ये सब सवाल, ये सब सवाल कुल जो है आपके दिमाग को खोलने के लिए बनाया गया, ऐसा कुछ नहीं है। ये सब सवाल एग्जाम में जो पूछता है इजी पूछता है, एस सी आई से तो सॉरी एस आई से इजी पूछता है, इतना तो मुझे पता है। अब नेक्स्ट सवाल आपके सामने है, ये बहुत ही अच्छा सवाल है, आप लोग इसको ट्राई करिएगा। यहाँ मैं यहाँ बता दूं, यहाँ पर आपको समय ज्ञात करना है, क्या कर दिया ज्ञात करना आपको, टाइम ज्ञात करना, बाकी सब कुछ आपके पास अवेलेबल है। कैसे अवेलेबल है आप बताइए मुझे। देखिए समय, सॉरी समय तो आपको दिया हुआ है, मतलब ये आपको जो ज्ञात करना है यहाँ पर डेट ज्ञात करना। देखिए ध्यान बताते हैं मैं आपको, समय सवाल को पढ़िएगा। कह रहा पाँच जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे को पाँच परसेंट सालाना साधारण ब्याज की दर पर दिया गया उन्नीस सौ पचास रुपया, कब इतना रुपया हो जाएगा? मतलब भाई तुमने मूलधन कितना दिया उन्नीस सौ पचास रुपया, बैंक में कितना जमा किया उन्नीस सौ पचास रुपया, चाहता कितना है इक्कीस सौ पच्चीस रुपया। बताओ तो ब्याज कितना ही चाह, चाह, चाह रहा है, बताओ तो मुझे। अरे बैंक में जमा किया उन्नीस सौ पचास रुपया और कह रहा कि कितना दिन में मुझे बताओ कब हो जाएगा इक्कीस सौ पच्चीस रुपया। कहीं ना कहीं ब्याज ही होगा ना, बढ़ के क्या होता है ब्याज होता है, होता है नहीं बताओ, बताओ जल्दी से।
ये एक सौ पचहत्तर रुपया पचास पैसा चाहता है कि मेरा बढ़ जाए, कह रहा कब बढ़ के हो जाएगा इतना रुपया, और रेट ऑफ इंटरेस्ट आपके पास कितना है, पाँच परसेंट है कि नहीं है, बताओ बताओ। ओके, अब बताओ ये आपके सामने क्या क्या चीज़ अवेलेबल है। आपके पास मूलधन है, आपके पास ब्याज है, आपके पास दर है, तो अब तो यहाँ से टाइम निकाल सकते हो। टाइम का फॉर्मूला क्या होगा, ब्याज गुने सौ, सॉरी मैं ब्याज लिखना पड़ेगा ना, ब्याज गुने सौ बटा मूलधन गुने दर। मूलधन कितना है, मैंने बोला तीन चीज दिया रहेगा तो एक चीज तो निकाल ही सकते हो, P into R, P R T और एस आई, इस चीज में तीन चीज दिया रहेगा तो एक चीज तो निकाल ही सकते हो। ये फार्मूला तो सिंपल है, ब्याज गुने सौ, ब्याज गुने सौ वाला पूरा सब कुछ कर सकते हैं। यहाँ से जब हमने इसको कैलकुलेट किया तो मेरा टाइम जो आया कट फट के वो आया एक सा वन पॉइंट एट ईयर। कितना आया, वन पॉइंट एट ईयर। मतलब वन पॉइंट एट के मतलब एक साल से ज़्यादा, मतलब कहने का मतलब एक साल से ज़्यादा हुआ कि नहीं हुआ बताओ। ओके हाँ, तो अब वन पॉइंट एट ईयर आया, अब ये आपके पास समय आ गया, लेकिन यहाँ पर देखो क्या बोला ये कब हो जाएगा, कौन दिन हो जाएगा, तो पाँच जनवरी से एक साल वन पॉइंट एट साल बाद इतना हो जाएगा। तो आपको डेट निकालना पड़ेगा। कैलेंडर आया, क्या आ गया, कैलेंडर का चीज दे दिया यहाँ पे, कैलेंडर दे दिया। तो एक साल, तो पहला बात तो भाई तीन सौ पैंसठ दिन तो होगा, कोई नहीं रोकेगा, होगा कि नहीं होगा बताओ। और, और आठ जीरो पॉइंट एट ईयर, तो जीरो पॉइंट एट ईयर अगर तीन सौ पैंसठ से भाग करते हो, तीन सौ पैंसठ से अगर भाग करते हो, ठीक है, मैं यहाँ पर मैं देख लेता हूँ कि आगे ट्वेंटी, हाँ ओके, अरे वन पॉइंट क्यों तीन सौ पैंसठ दिन मैंने यहाँ ले लिया ना एक साल, रुको मैं आपको ध्यान से, ठीक है, देखो एक साल आठ मतलब वन पॉइंट एट ईयर के बाद इसका पैसा इतना हो जाएगा। इतना समझ में आ गया। पाँच जनवरी को जमा किया था, कब जमा किया था इसने, पाँच जनवरी को, ठीक है। जब इसने पाँच जनवरी को जमा किया था तो एक बात मुझे बताना कि इसका जो, याद देखो पाँच जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद एक साल जोड़ेंगे तो फाइव जनवरी उन्नीस सौ बानवे, इस दिन एक साल होगा कि नहीं होगा बताओ। एक साल बढ़ा दिया मैंने बस, तो एक, एक साल बढ़ा दिया, पाँच जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे से पाँच जनवरी उन्नीस सौ बानवे तक एक साल बढ़ा दिया कि नहीं बढ़ा दिया। लेकिन मुझे जीरो पॉइंट एट ईयर और जाना है, जीरो पॉइंट एट ईयर और जाना है या नहीं पता, हम्म जीरो पॉइंट एट ईयर और जाना है, मतलब कहने का मतलब जो भी साल होगा, अब जो अगला जो ईयर आने वाला वो क्या कौन सा ईयर है देखो तो बानवे कौन सा लीप ईयर है ना, तो तीन सौ छियासठ में आपको गुना करना पड़ेगा जीरो पॉइंट एट से, तो आपका जो दिन है वो निकल जाएगा, दिन है जो निकल जाएगा, होगा निकलेगा कि नहीं निकलेगा। अरे मैं बोलूँ दो बटा पाँच साल, आप क्या करिएगा तीन सौ पैंसठ से गुना करिएगा तो आपका निकल जाएगा नहीं, कितना दिन होता है, एक सौ छियालीस दिन होता है, वो ये आता है कि नहीं।
फ्रैक्शन से या साल से दिन में चेंज करना, दो साल में कितना दिन होता है, क्या करते हैं आप लोग, तीन सौ पैंसठ गुना दो करते हैं। तो मैं यही बोलूँ जीरो पॉइंट एट साल में कितना दिन, इसको सोल्व करेंगे तीन सौ छियासठ को जीरो पॉइंट एट से, तो आपके पास जो आने वाला है वो आएगा दो सौ बानवे दिन। कितना आएगा, दो सौ। तो पाँच जनवरी उन्नीस सौ बानवे को एक साल हो रहा है। अब यहाँ से आपको जाना पड़ेगा दो सौ बानवे दिन आगे। कितना दिन जाना पड़ेगा आगे तुमको, दो सौ बानवे दिन आगे। अब आपने कैलेंडर अगर पढ़ा होगा तो कैलेंडर से निकाल सकते हो, कैलेंडर अगर आपने पढ़ा होगा तो आप कैलेंडर से निकाल सकते हो। लेकिन मैं देखो क्या कैसे मैं बनाऊंगा, मैं सिंपली मैं बनाऊंगा, चीज़ों को समझना, ठीक है। पाँच जनवरी को एक साल हो चुका है, हो चुका है नहीं हो चुका मुझे बताओ, हो चुका है, ठीक है। अब देखो जब पाँच जनवरी को एक को हो चुका है एक साल, तो पाँच जनवरी से अब हम कैलकुलेट करते आते हैं आगे, ठीक है। तो जनवरी में कितना दिन होगा बताओ, कितना दिन होगा जनवरी में बताओ, छब्बीस दिन। फरवरी में कितना होगा, उनतीस दिन। मार्च में कितना होगा, इकतीस दिन। ये सब सवाल खुद से बनाए हैं कि आपका दिमाग खुले, ठीक है। तीस दिन, इकतीस दिन, तीस दिन, इकतीस दिन, अगस्त में इकतीस दिन, सितंबर में तीस दिन, अक्टूबर में सॉरी अब यहाँ तक, यहाँ तक जोड़ेंगे। यहाँ तक जब जैसे मैंने जोड़ा तो मुझे यहाँ तक जोड़ के आ गया दो सौ सत्तर दिन। यहाँ तक मैंने जोड़ा दो सौ सत्तर दिन आ गया। अब मुझे बाईस दिन पैसा और रखना, दो सौ बानवे मुझे पूरा करना। तो मैं जब बाईस आगे कैलकुलेट करूंगा, जब मैं बाईस आगे जोड़ूंगा तो मुझे जो आ जाएगा वो समय आ जाएगा। आप देखिए अक्टूबर में, अक्टूबर में मुझे जाना पड़ेगा, अक्टूबर में आ जाएगा आपका कितना दिन, बाईस दिन, ठीक है। तो ये हो गया कि चीज़ों को समझो, ठीक है। यहाँ पर देखो, सॉरी तेईस अक्टूबर को यहाँ पे आएगा, तेईस अक्टूबर को। तो यहाँ पर आ गया कि तेईस अक्टूबर को, तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ बानवे को इसका इतना साल हो जाएगा, एक साल आठ ईयर, ठीक है, एक साल आठ ईयर इसका आ जाएगा तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ बानवे को। समझ में आया या नहीं आया? कहीं पे कैलकुलेटिव है, बस कुछ नहीं, कैलकुलेटिव है। ये तो आसानी से निकाल लो कि एक साल आठ महीने बाद, अगर यहाँ खाली ये रहता कि कितने दिन में हो जाता, आप तो आंसर मारते एक पॉइंट एट ईयर खत्म। लेकिन यहाँ डेट पूछ दिया भाई कब होगा, समय पूछ दिया, तो समय आप निकाल सकते हो कि एक साल तो हो जाएगा पाँच जनवरी उन्नीस सौ बानवे से एक साल तो बढ़ेगा तो पाँच जनवरी उन्नीस सौ बानवे हो जाएगा, फिर वहाँ से दो सौ बानवे दिन और बढ़ाना है, तो इस तरह से निकाल सकते हो। इस सवाल थोड़ा आपका दिया है प्रॉब्लमेटिक में, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं, इसको सोल्व करना पड़ेगा, ठीक है। बिना सोल्व किए तो आंसर आएगा नहीं, और कोई इसका उपाय शॉर्टकट आपके पास है भी नहीं, इतना तो आप मानते हो, कोई शॉर्टकट उपाय इसका नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। समझ में आ गया इसको, इसको एक बार खुद से बना के देखिएगा, ठीक है, जोड़ जोड़ के, ठीक है, कि कैसे कब कब आएगा। कैलेंडर निकाल लिया ऐसा उन्नीस सौ बानवे का, फिर उसे सॉल्व कर लीजिएगा। नेक्स्ट सवाल है, ये मैंने सवाल का तो बताया था ना कल, सिंपल सवाल है तो बहुत ईजी सवाल है, बहुत हलवा सवाल है, कुछ भी नहीं इसमें। कह रहा है आठ परसेंट दर की दर से चार वर्ष में ये राशि कितना हो जाएगा, मतलब ये इतना वर्तमान राशि इतना हो गया। मतलब ये कह रहा है कि आठ परसेंट हर साल बढ़ रहा था, चार साल में बत्तीस परसेंट बढ़ जाएगा, कोई धन बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? बोलोगे बढ़ेगा। कह सकते हैं कि जो सौ रुपया था वो कितना रुपया हो गया, एक सौ बत्तीस रुपया हो गया। कह सकते हैं या नहीं कह सकते हैं? ये मैं सौ से डायरेक्ट एक सौ बत्तीस लिखता हूँ, यहाँ पर समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, क्योंकि मैं इसको बताया हूँ परसेंटेज में। एक सौ बत्तीस रुपया हो गया। किताब करा नहीं, कितना रुपया हो गया आपको बड़ा मूल राशि, तो सौ से गुना कर दो, मूल तो वही होगा ना, सोल्व कर लेना, ठीक है, आंसर आ जाएगा। आगे चलते हैं। ये मैंने बताया था कि पैंतीस सौ रुपया जो है वो पैंतालीस सौ हो गया, मतलब एक हज़ार रुपया हमको क्या आ गया, ब्याज हो गया ना, ब्याज। ब्याज गुने सौ बट्टा मूलधन कितना था पैंतीस, गुने दर कितना था दस परसेंट, निकल जाएगा समय यहाँ से, खत्म। नेक्स्ट सवाल की ओर चलते हैं। बहुत ही इजी सवाल, आप लोग इसको बनाइए अभी जस्ट, आप लोग सामने कॉपी पेन रखे तो इसको सवाल को बनाइए, बहुत ईजी सवाल है, जल्दी बनाइए। सिचुएशन दो हज़ार उन्नीस में पूछा सवाल, कुछ भी टफ नहीं आता आपके सामने, इसलिए जो जो क्वेश्चन पूछा गया मैं उस सारे सवालों को यहाँ पर रखता हूँ, ऐसा नहीं कि कहीं से उठा कर देता हूँ, सारे सवाल को रखता हूँ। <clears throat> आपका मैथ इतना स्ट्रांग हो जाएगा अगर चीज़ों को सही से देखते रहें, वीडियो को नोट्स बनाते रहेंगे, एकदम इतना स्ट्रांग हो जाएगा कि कहीं भी कोई चीज़ को भी टारगेट कर सकते हैं आप लोग। चलो बताओ इसका आंसर जल्दी से। आई नहीं बताओगे समझोगे तुम लोग कुछ भी नहीं पढ़ो, कुछ भी तुम लोग थ्योरी नहीं पढ़े हो, तुम लोग बचपन में भी नहीं पढ़े हो एस आई सी आई, बचपन वाला ही सवाल है भाई। दो तीन तरीका से हम इसको बताना बना, बनाना सिखाएंगे आपको, दो तीन तरीका से सवाल को अभी परसेंटेज में घुसा देंगे आपको कभी कुछ में। चलो आप लोग से मुझे आशा कम ही है कि बना पाइए। देखिए कह रहा है कि कितना एक जो पैसा है, कोई पैसा कोई धनराशि है, उसका साधारण ब्याज उतना ही हो जाए, मूलधन के बराबर हो जाए, कब कितना समय में, दर ये बता दिया। मतलब अगर सौ रुपया आपके पास है ना, वो दो सौ रुपया हो जाए, ये बोला गया है। तो इस पे कितना कितने साल में रेट आपको दे दिया यहाँ पे, ठीक है, बताओ ये आपके सामने है। तो आप ये कह सकते हैं कि आपके पास जो जो प्रिंसिपल है वो सौ रुपया है और जो ब्याज है वो कितना है, वो भी कितना होना चाहिए, सौ रुपया। वही तो बोला है, एक धनराशि का साधारण ब्याज इतना दर से कितना वर्ष में मूलधन के बराबर हो जाएगा। मतलब जो मूलधन सौ रुपया था, सौ रुपये हमको ब्याज मिलना चाहिए कितना साल में। खत्म, आपके सामने सवाल आपके सामने है, ये भी तो बना सकते हो। ब्याज गुने सौ, ब्याज सौ है, ब्याज गुने सौ बटा मूलधन हमारा सौ है और गुने दर हमारे पास कितना है, बारह चौका अड़तालीस, दो पचास बटा चार परसेंट, पचास नीचे चार ऊपर।
कितना साल में हो गया भाई? आठ साल में। समझ में आया सवाल? बताओ, समझ में आ गया? अरे कैसे समझ में आया बताओ। यहाँ पे कह रहा है कि कितना भी पैसा हो, चाहे एक हज़ार हो, पाँच हज़ार हो, कितना भी हो, उस पे वो कितना साल में इतना परसेंट की दर से उतना ही हो जाएगा, उसको ब्याज भी इतना मिलेगा। सौ रुपया पर सौ रुपया ब्याज करना मतलब पैसा डबल करना और इंटरेस्ट रख दिया तो आप नहीं कर सकते हो कि सौ रुपया ब्याज हमको मिलना है, ब्याज गुने सौ बटा मूलधन हमारा सौ रुपया था, दर हमारा पचास इतना है, तो आपका सामने निकल गया आठ साल में जो पैसा है वो इतना हो जाएगा, आठ साल में जो पैसा है वो सौ रुपया इसको और मिलेगा। अरे देखो एक पचास बटा चार परसेंट इंटरेस्ट है, कितना इंटरेस्ट है? ओके, एक साल में अगर बढ़ेगा तो इतना बढ़ेगा, दो साल में इतना बढ़ेगा, हम बोलेंगे आठ साल में देखो तो जोड़ो तो कितना हो गया, सौ परसेंट हो गया कि नहीं? तो जो जो हमारा ब्याज, जो हमारा इंटरेस्ट है वो भी सौ परसेंट हो गया, मतलब जो सौ रुपया हमने जमा किया बैंक में वो सौ रुपया और हमारा बढ़ के हो गया, मतलब दो सौ रुपया हो गया मेरा कुल मिला के। तो मुझे उस पर सौ रुपया ब्याज के रूप में मिला, क्योंकि मेरा इंटरेस्ट था कितना, पचास बटा चार परसेंट, और हमने पैसा को कितने दिन तक बैंक में रखा, तो हमने आठ साल तक रखा। तो यहाँ पर बस मुझे समय निकालना था फार्मूला पर ही, और बड़ा चीज कुछ नहीं था, नथिंग। अब देखो मैं एक चीज और बताने वाला हूँ, समझो। कहेंगे कि भाई सौ रुपया जो है उस पर ब्याज कितना होना चाहिए, सौ रुपया। जो सौ रुपया है उस पर ब्याज कितना मिलना चाहिए, सौ रुपया। मैं ये बोल दूं कि जो सौ रुपया है ये एक सौ बीस रुपया, सॉरी इस पे बीस रुपया ब्याज मिला, क्या मैं बोलूंगा इस पे बीस रुपया ब्याज मिला। ब्याज का दर कितना है, पाँच परसेंट। मैं बोलूंगा कि सौ रुपये की धनराशि है उस पे मुझे पाँच परसेंट की दर से बीस रुपया ब्याज प्राप्त होता है। बताइए कितना साल में हुआ होगा, कैसे निकालेगा आप लोग कि भाई सौ रुपया पर अगर पाँच परसेंट जोड़ते हैं एक साल में तो पाँच रुपया प्राप्त होता है, लेकिन यहाँ बीस रुपया मुझे प्राप्त हुआ था, कहीं ना कहीं चार साल हमने रखा। तो यही करेंगे ना, ब्याज को परसेंट से भागा दे देंगे, कितना हो जाएगा, चार साल। तो यहाँ पर मुझे सौ रुपया ब्याज चाहिए और मुझे दर कितना है, पचास बटा चार परसेंट, कितना हो गया, आठ ईयर। चाहे ये बेसिक से कर लो, फिर ये कर लो, अदरवाइज फिर मैंने शुरू में बताया जो जो तरीका आपके पास अवेलेबल है उस तरीका से बना लो। बस यहाँ पे कुछ भी नहीं करा, आपके सवाल में यही करा कि जो सौ रुपया आपने जमा किया बैंक में तो कितना साल में सौ रुपया का इंटरेस्ट सौ रुपया मिल रहा है। बस ब्याज पर यहाँ पर ब्याज भी सेम कर दिया आपको और मूलधन भी सेम है आपको, सौ रुपया मूलधन भी था और ब्याज भी सौ। मिश्रधन बोलेगा तो मिश्रधन कितना हो जाएगा, मिश्रधन हो जाएगा दो सौ। सबको समझ में आया? सब लोग बताओ, सब लोगों को समझ में आया या नहीं आया मुझे बताओ जल्दी से, मैं नेक्स्ट सवाल की ओर चलूंगा। आ गया?
आगे ये एकदम एक तो बहुत इजी सवाल है, मैं इसको बनाऊंगा ही नहीं, आप लोगों को बनाना, ठीक है। इस सवाल को देख लो, ये सवाल बस कुछ नहीं कि आठ हज़ार रुपये बैंक में जमा कर दिए हैं, आठ परसेंट दर हमको इंटरेस्ट दे रहा है, आठ वर्ष बाद कितना पैसा हो जाएगा, बस कुछ नहीं है, खत्म। साढ़े आठ परसेंट की दर से तीन वर्षों में इतना रुपये निवेश किया था, ब्याज की राशि, ब्याज निकालना फिर खत्म, मूलधन दिया है, ब्याज निकालना, सब कुछ दिया। पैंतालीस सौ रुपया की धनराशि पाँच वर्ष में, और ये देखो मेंस का सवाल है, कितना खत्म सवाल है, देखो तो कह रहा है कि पैंतालीस सौ रुपया हमने बैंक में जमा किया और ये हो गया कितना, पैंसठ सौ पच्चीस रुपया। कितना साल में हो गया भैया, पाँच वर्ष में। बताओ कितना दर है। तो तुम बोलोगे पैंतालीस सौ रुपया जमा किए तो मूलधन हो गया, और ये जो हमारा मिला अमाउंट में होगा, मतलब कुल मिला के बढ़ा कितना, देखो तो पैंतालीस सौ को अगर घटाएंगे पैंसठ पच्चीस में तो कितना आएगा बताओ, यहाँ पे पंद्रह सौ और इधर कितना हो गया पंद्रह सौ, पंद्रह सौ मतलब बीस सौ पच्चीस रुपया, कितना हो गया बीस सौ, ये ब्याज हो गया, ये ब्याज हुआ कि नहीं बताओ तो, ब्याज हुआ कि नहीं? अरे इतना रुपये इतना रुपया हो जाता है, इतना रुपये ब्याज ही हुआ ना, दो हजार पच्चीस रुपया आपका ब्याज हो गया। तो आपको पता है कि ब्याज गुने सौ बटा मूलधन गुने दर कितना था, दर नहीं था, दर निकालना है, पाँच साल आपको समय दिया तो दर निकालना है, यहाँ दर हो जाएगा, बटा दो दर, फॉर्मूला आपके सामने है, कुछ नहीं, आपको काट छाट करना है, आपके पास आंसर आ जाएगा, ठीक है, जो भी आंसर होगा। ये सवाल क्या है, हाँ ये बनाना, ठीक है, ये बनाना, ठीक है। इसमें इसमें समय को बस महीना में दिया है, दर भी आपके सामने दिया है और आपको ब्याज भी दिया है, मूलधन याद करना, फार्मूला पे सब फार्मूला बेस्ड है। हम्म मैं ये बताता हूँ, ठीक है, ये लास्ट सवाल होगा शायद, आई थिंक ये लास्ट सवाल होगा, नहीं दो दो क्वेश्चन। देखो सवाल को समझो, क्या कह रहा है कि बैंक आनंद है ना जी, बैंक में खाता खुलवाता है, ओके, जितना ये पैसा रखता है उस पर उसको बैंक में कितना पैसा मिल रहा है। अगर मान लेते हैं कि बैंक में सौ रुपये रख रहेगा तो हर साल उसको तीन तीन रुपये बढ़ते जाएगा, बढ़ेगा कि नहीं बताओ, तीन परसेंट साधारण ब्याज की दर से तीन रुपये बढ़ेगा हर साल। साधारण ब्याज पर रखा तो तीन, और ब्याज साधारण ब्याज पर ही मिल रहा है, ठीक है, यहाँ पर यह ध्यान रखना चाहिए। लेकिन बैंक का एक नियम है ना, ये हर महीना पाँच रुपये काट लेगा, चोर बैंक है, हर हर महीना पाँच पैसे को काटना है, ठीक है। तो कुल मिला के बेचारा का साल में कितना घट कट जा रहा है, साल में साठ रुपये बेचारा का कट जा रहा है पैसा अकाउंट से, ठीक है, समझ रहे हो ना बात को, ओके। अब देखो चीजों को समझो, अब क्या कह रहा है कि तो वह यहाँ समझो, वह औसत राशि ज्ञात करे जो आनंद को बैंक में रखनी पड़ेगी कि पाँच रुपया महीना में कट भी जाए ना तो कोई फर्क नहीं पड़े। मतलब इतना उसको राशि बैंक में रख देना है ना कि उस पे जो इंटरेस्ट आ जाए और उसका जो जो उसका जो टैक्स लग रहा है माइनस हो जाए, मतलब उसका पैसा जो बैंक में डाला ना उसको हमेशा वही रहे। अगर मान लेते हैं कि तुम सौ रुपया मान ले बैंक में डालते हो, डाल दे, ठीक है, तुम्हारा तीन रुपया महीना मिल रहा है, सॉरी तीन रुपया साल में मिल रहा है, तो एक साल में कितना रुपया होगा तुम्हारा बताओ, एक सौ तीन रुपया होगा कि नहीं होगा?
बताओ जल्दी से। अरे क्या तुम लोग को बताएं हम, सौ रुपया बैंक में डालोगे तीन परसेंट की दर से तो एक साल में एक सौ तीन रुपया नहीं होगा तुम्हारा पैसा। तो बोलने में क्या होता है आप बताओ, इतना रुपया हो जाएगा, ठीक है। अब बैंक का नियम है कि हर महीना काटेगा दो रुपया, तो महीना में साल में कितना काटेगा बताओ तो, चौबीस रुपया। अब तुम्हारे पास एक सौ तीन रुपया तो हो रहा है, लेकिन चौबीस रुपया बैंक काट ले रहा है, बचा कितना आपके पास, उनासी रुपया। अब जब अकाउंट में निकाल लेंगे तो आपके पास उनासी रुपया बच रहा है। अब दिमाग लगा अरे यार इतना का तो हमको इंटरेस्ट नहीं दे रहा उतना तो काट ले रहा है। अब आपके दिमाग में एक चीज हुआ कि कहीं ना ज़्यादा पैसा डाल देते हैं कि इतना पैसा हमको इंटरेस्ट के रूप में मिल रहा है ना कि जो ये काट रहा है ना वो उसी में माइनस हो जाए, उसी में मैनेज कर जाए। तो आपको कुल मिला के मैं ये बताना चाह रहा हूँ, चीज़ों को समझो, ये बताना मैं चाह रहा हूँ कि उसको साठ रुपया ब्याज प्राप्त हो जाए महीना में। अगर साठ रुपया ब्याज प्राप्त होगा तो ये साठ रुपया काटेगा तो जीरो हो जाएगा कि नहीं बताओ। इसके पास जितना फाइन काट रहा है उतना ब्याज उसको मिल रहा था, पैसा इसके पास न्यूट्रल रहेगा सो उतना को उतना। तो ब्याज इसके आपके पास कितना दे दिया, साठ रुपया। समय कितना आपके पास है, एक साल में ही ना, एक, अरे एक साल पे ही लेगा ना यार, क्यों एक साल पे लेंगे, क्योंकि एक साल के अंदर मुझे चेक करना है ना, समय एक साल है। आपके पास राशि कितनी है, राशि आपको, आपको मूलधन निकालना है ना, दर कितना है, तीन परसेंट है, तीन परसेंट है ना दर, वो तो फाइन है। हम कहेंगे कि ब्याज गुने सौ, साठ रुपया ब्याज कमाना है एक साल के अंदर तीन परसेंट के रेट पे, तो मुझे कितना बैंक में डालना पड़ेगा, बोलोगे आप कितना, दो हज़ार। कितना डालना पड़ेगा? देखो ये अगर बैंक में लड़का दो हज़ार रुपया डाल देता है ना तो इसको कितना परसेंट ब्याज प्राप्त होगा, साठ रुपया होगा कि नहीं? दो हज़ार का तीन परसेंट कितना होगा, साठ रुपया ब्याज प्राप्त होगा कि नहीं? आप फाइन कितना इसको लग रहा था साल भर में, साठ रुपया, तो काट लो, कोई मतलब नहीं, मेरा दो हज़ार रुपये दो रुपये रखा रहेगा बैंक में, रहा रहा है कि नहीं बताओ। तो सवाल में इस सब चीज़ों को समझो क्या कहना चाह रहा है, कुछ भी सवाल में दम नहीं था। नेक्स्ट सवाल देखो, <clears throat> नेक्स्ट सवाल एकदम सेम है, एकदम सेम जो मैंने बताया था वहां पर तिहत्तरवें दिन, एक सौ पंद्रहवें दिन, इस सवाल को आपको बना के आना, ठीक है, इसको आपको बना के आना। लेकिन ध्यान रहे कि इस सवाल में क्या है, इस सवाल में है कि कितना रुपया वो अंतिम में पे करेगा, मतलब अंतिम में जो उसने, अंतिम में जो उसने इंटरेस्ट पे किया है प्लस में अंतिम उसका दो हज़ार रुपया जमा करने के बाद जो तीन हज़ार रुपया बचा था उसको मिला के यहाँ पे देखिए इंटरेस्ट को जोड़ देना है बस, जो बाकी बकाया राशि में। एकदम सवाल को कल बन के आना, कल आपको मुझे व्हाट्सएप ग्रुप में चाहिए सवाल को सॉल्व करके ये सारे लोगों से, ठीक है। और आज समझो कि हमने टाइप वन को क्लियर कर दिया, ठीक है, हमने टाइप वन के सवालों को क्लियर कर दिया और हम कल बनाएंगे कल हम जो हमारा नेक्स्ट चैप्टर जो होगा उसमें हम करेंगे डिफरेंस वाला सवाल। क्या वाला? डिफरेंस वाला, जो कि सवाल एग्जाम में आते हैं बहुत सारे। तो डिफरेंस वाला, तो एस एस आई पर एटलीस्ट हम लोग कितना क्लास करेंगे, तो दो से अढ़ाई क्लास और करेंगे। हम चाहेंगे आप लोग जितना जल्दी सपोर्ट करिए, मतलब कहने का मतलब जितना जल्दी ग्रेस्प कर पाए, चीज़ों को समझ पाइएगा, उतना ही जल्दी खत्म होगा, ठीक है। तो इस वीडियो को अपलोड होने के बाद वीडियो को भी देखना आप लोगों को, और वहाँ से नोट्स बनाना। मैं नोट्स चेक करूँगा, आप लोग मुझे नोट्स, क्योंकि नोट्स नहीं बनाओगे तो पछताओगे, फिर हमें मत बोलना, फिर मैं दोबारा तो पढ़ाने वाला नहीं हूँ। मैं एक बार यूट्यूब पे पूरा सिलेबस करवाऊंगा मैथ का और इंग्लिश का, फिर यूट्यूब पर मैं कभी क्लास नहीं लूँगा एसएससी के लिए, ठीक है, ध्यान रखना। चलो सेशन को करते हैं समाप्त, आप लोगों को समझ में आया होगा, ठीक है। और, और एक बात, इंग्लिश का पूरा जो भी मैं इंग्लिश पढ़ाया हूँ उसका आप लोग नोट्स जरूर बनाइए और उसको ज़रूर से ज़रूर उसको रिवीजन रोज़ करिए, ठीक है, क्योंकि वर्ब तीन से चार दिन का मेहमान है, वर्ब खत्म हो जाएगा, वर्ब पे प्रैक्टिस कर पाएंगे, फिर नेक्स्ट चैप्टर की एंट्री चल जाएंगे तो फिर वर्ब को हम नहीं देखेंगे, ध्यान रखना, ठीक है। और जितना जल्दी हो सके आपके जो भी एग्जाम आएंगे, जो एग्जाम के लिए आप लोग एलिजिबल हैं, उस एग्जाम तक के आप लोग सिलेबस को कम से कम आठ महीना सात महीना इस तरह से अगर पढ़ते रह जाओगे ना, एकदम सारा कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलो तो सेशन को करते हैं समाप्त, धन्यवाद।